फ्रेंड, आपका स्वागत है Tanya fashion art YouTube channel पर। मैं दीपिका कुशवाहा आज आपको shopping bag banana बताऊंगी। तो ये देखो, न्यू तरीके से मैं इसकी कटिंग बताऊंगी आपको। इसका बनाने का तरीका बहुत सिंपल है और इसमें दो पॉकेट भी डालूंगी मैं। तो ये देखो, पीस को मैंने रेडी कर लिया है। इसके बीच में मैंने राइस बोरी लगाई है और इस तरीके से इसमें मैंने कई सिलाइयाँ भी लगा ली हैं। तो एक ही पीस से हम बना रहे हैं। आपको पहले इसकी लंबाई और चौड़ाई बता दूंगी मैं। तो इसकी लंबाई है देखो तैंतालीस इंची की। अब मैं आपको इसकी चौड़ाई बता रही हूँ। चौड़ाई है तेरह इंची की। अब ये हमें लंबाई की साइड से फोल्ड करना है। तो ये देखो मैंने बीच का सेंटर से इस तरीके से मिला लिया है इसको। यहाँ पे हम डेढ़ इंची का निशान लगाएंगे। अब जो निशान लगाया है हमने वहीं से फिर से हम डेढ़ इंची का निशान लगाएंगे। तो ये देखो निशान मैंने लगा लिए हैं। अब डेढ़ का ही हम फिर से लगाएंगे। तो डेढ़ बाई डेढ़ का हमने तीन बार निशान लगा लिया। इस तरीके से एक बॉक्स बन जाएगा। बॉक्स जो बनाया है हमने उसकी अब कटिंग कर देंगे। तो कटिंग मैंने कर ली है इस तरीके से। तो सेम कटिंग हम दूसरी साइड भी कर लेंगे। इस पर ही रख के इस पर निशान लगा लूँगी और सेम कटिंग हो जाएगी। तो कटिंग हमने दोनों साइड पे कर ली है और इसके लिए पाइपिंग भी लगाएंगे इसमें। तो मैं उल्टे की साइड से इसमें पाइपिंग लगाऊंगी इस तरीके से रख के और इसमें चारों ओर से सिलाई लगा दूंगी। तो ये देखो सिलाई मैंने लगा ली है। अब इसे ऊपर जो सीधी साइड है उस साइड पे फोल्ड करेंगे इसे और फोल्ड करके अंदर की साइड पे और किनारे किनारे से सिलाई लगा देंगे। तो किनारे किनारे से हमने सिलाई लगा दी है। तो दोनों साइड पे हमने पाइपिंग लगा के रेडी कर लिया है इसको। अब यहाँ पे हम निशान लगाएंगे। बिल्कुल बीच का सेंटर निकाला है मैंने, तो चौक से निशान लगा लिया है। ये मैंने पॉकेट के लिए रेडी कर लिया था पीस और ये हमारी साइड की पीस है। तो पहले आपको देखो इसमें इस तरीके से निशान लगा लेना है। यहाँ पे बीच में बीच में मैंने निशान लगा लिया है, दोनों साइड पे निशान लगा लूँगी।
तो ये देखो इस तरीके से आपको निशान से निशान मिला के यहाँ पर निशान लगा देना है। तो ये वाला निशान जो मैंने लगाया है, ये मैंने पॉकेट के लिए लगाया है। पहले हम इसमें पॉकेट अटैच करेंगे। तो ये देखो इस तरीके से रखनी है आपको और यहाँ किनारे से सिलाई लगानी है। तो पहले मैं आपको इसकी लंबाई और चौड़ाई बता दे रही हूँ। लंबाई है बारह इंची की और चौड़ाई है इसकी चौदह इंची की। तो एक्स्ट्रा ली है वो हम बाद में कटिंग कर देंगे। अब यहाँ से आपको किनारे किनारे से तीनों साइड पे सिलाई लगानी है। ऊपर साइड खुला रखना है हमको। तो ये देखो सिलाई लगा ली है और एक्स्ट्रा था उसकी मैंने कटिंग कर दी है। अब ये मैंने बैक की साइड ली है। तो इसकी चौड़ाई है साढ़े छः इंची की। तो इसकी लंबाई है चौंतीस इंची की। आपको देखो इस तरीके से यहाँ पे बीच में निशान लगा लेना है। तो दोनों साइड पे मैंने निशान लगा लिया है। अब इस तरीके से आपको निशान मिला के और इस पीस को नापना है। तो देखो ये मैंने नाप लिया है। यहाँ से हम निशान लगाएँगे अब, क्योंकि इसमें हमें चेन डालनी है, पॉकेट बनानी है इसकी। तो आपको मैं इसे इंची टेप से भी बता दे रही हूँ ना आपके पंद्रह इंची की लंबाई आई है इसकी। तो पंद्रह इंची की लंबाई है तो मैं चौदह इंची की कटिंग करूँगी पर एक इंची मैंने कम कर दिया है इसमें से। तो दोनों साइड पे सेम तरीके से निशान लगा लूँगी। अब जो हमारा निशान लग चुका है इसको हम नापेंगे तो सत्रह इंची की लंबाई आई है। इस तरीके से फोल्ड करना है। तो यहाँ पे देखो इसकी हमें कटिंग कर दूँगी, इसमें से हमें चैन डालनी है बीच में। तो यहाँ से मैं कट कर दे रही हूँ इसे एक साइड से। एक साइड से मैंने कटिंग कर दी है इसकी। अब बीच में से हम निशान लगा के कटिंग करेंगे इसकी।
तो बीच का सेंटर आपको इस तरीके से निशान लगा लेना है। अब जो मैंने निशान लगाया है उसी पे मैं इसकी अब कटिंग कर दूँगी। तो कटिंग मैंने कर ली है, जहाँ तक निशान लगाया था वहीं तक मैंने कटिंग की है इसकी। अब ये देखो इसके बराबर की हम चैन कटिंग कर लेंगे। तो इसके बराबर मैंने चैन ले ली है और आपको देखो उल्टी साइड इस तरीके से रखना है चैन को और सिलाई लगानी है। तो एक साइड मैंने सिलाई लगा दी है, अब ये हमें दबाने वाली सिलाई लगानी है। इस तरीके से ऊपर की साइड पे हम लगा देंगे सिलाई। तो ये देखो एक साइड तो मैंने रेडी कर लिया है, अब दूसरी साइड अभी रेडी करना है। तो आपको देखो यहाँ पर हल्का सा कट लगाना है। कट लगा के आपको अब इस तरीके से चैन को और कपड़े को मिलाना है और फिर पकड़ के अच्छे से सिलाई लगानी है इस पर। तो सिलाई मैंने दबाने वाली भी लगा दी है। तो ये देखो कितनी फिनिशिंग के साथ मैंने आपको चैन लगाना बता दिया है इसमें। अब यहाँ पे हमारा जॉइंट दिख रहा है, तो आपको इस तरीके से एक पट्टी ले लेनी है पतली सी और इस तरीके से आपको ऊपर की साइड से रख के सिलाई लगा देनी है। तो पट्टी मैंने देखो सिलाई लगा के तैयार कर ली है। अब इसमें हम लॉक डालेंगे। लॉक मैंने डाल लिया है। अब जो पीस हमने कटिंग किया था अब इसको हम इस पर जॉइंट कर देंगे। देखो ऊपर वाली दबाने वाली भी सिलाई लगा दी है मैंने, जॉइंट कर लिया है। अब इसको हम बराबर का सेंटर पे नापेंगे, कहाँ पर हमारा निशान आ रहा है बराबर का बीच का। तो देखो इस साइड से हमारा दोनों साइड पे हम निशान लगा लेंगे। तो दोनों साइड पे मैंने निशान लगा लिया है चौक से। अब हम उल्टी साइड से निशान लगाएंगे। इस पर भी हम बैक पे जो हमारा बैक का पीस है, तो ये देखो बीच का सेंटर, इसमें भी मैंने निशान लगा लिया है। यहाँ से मैं आधा इंची का सा छोड़ के निशान लगा रही हूँ। जो हमारा handle है पकड़ने वाला, वहाँ से मैंने आधा इंची का छोड़ के निशान लगाया है। और आपको पीस को देखो इस तरीके से रखना है, निशान से निशान मिला के बीच वाले निशान जो लगाया है इस तरीके से, और ऊपर की साइड से हमें सिलाई लगा देनी है फिर। तो ये देखो सिलाई मैंने लगा ली है और यहाँ पे मैंने हल्का हल्का सिलाई छोड़ी है। देखो दूसरे वाले पीस को भी हम इसी तरीके से जॉइंट करेंगे। तो ये वाला देखो पीस आपको इस तरीके से जॉइंट करना है, पहले निशान लगाने हैं। तो दूसरे पीस के निशान से आप लगा सकते हो इसमें निशान।
तो ये देखो, अब हम बीच वाला सेंटर पे इस तरीके से ही निशान लगा लेंगे सेम तरीके से। तो ये मैंने लगा लिया है। अब आपको इस तरीके से पीस को पकड़ना है। ये देखो मैंने मोड़ा है इस पीस को इस तरीके से। यहाँ पे आप पिन लगा के भी सिलाई लगा सकते हो। तो ये देखो सिलाई मैंने लगा ली है दोनों साइड पे। अब इसे मैं सीधा करूँगी। तो सीधा मैंने कर लिया है। आप चाहो तो ऊपर की साइड से भी एक सिलाई लगा सकते हो, पर मैं नहीं लगा रही हूँ। इस तरीके से निशान है हमारा, वहीं से मैंने देखो इसको रखा है, इस तरीके से सिलाई लगानी है। तो ये देखो आप इस तरीके से भी लगा सकते हो, पहले साइड वाली भी लगा सकते हो और नीचे से भी लगा सकते हो, जैसे आपको अच्छी लगे वैसे लगा लेना, पर दोनों तरीका अच्छा है इसका लगाने का। तो ये देखो मैंने एक साइड लगा ली है दोनों साइड से, अब नीचे वाली साइड रह गई है हमारी, तो नीचे वाली साइड भी हम अब आपको लगा के बताऊँगी। तो ये देखो बीच वाला सेंटर आपको मैंने बताया था, इस तरीके से ही सेम तरीके से ही लगाना है। तो ये देखो इस तरीके से बीच में इसके कॉर्नर से निकल आएंगे, आप इस तरीके से भी लगा सकते हो। तो देखो मेरे कॉर्नर भी हल्के हल्के निकल आए हैं, तो उनकी हम कटिंग कर देंगे, गुलाई में आ जाएगा, पाइपिंग लगाएंगे जब। तो ये देखो दोनों साइड हमें सिलाई लगा ली है। अब मैंने पाइपिंग ली है, आपको पाइपिंग इस तरीके से लगानी है, इसमें दोनों साइड पे सिलाई लगा के, और पूरे हैंडबैग पे हम इसी तरीके से लगा देंगे। तो ये देखो मैंने पूरे बैग पे, हैंडबैग पे पाइपिंग लगा ली है, रेडी कर लिया है। तो ये देखो हमने पाइपिंग लगा ली है, रेडी हो चुका है हमारा shopping bag. इसमें मैंने पॉकेट भी डाली है और देखो आपको चैन भी मैंने इसकी खोल के दिखाई है, काफ़ी अच्छी मीडियम साइज़ का अंदर की गहराई बनी है इसकी। तो ये देखो shopping bag रेडी है। आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें। Thank you.